इस video में हम देखेंगे कार का interior door handle कैसे change करते है यह आप देख सकते हो back side वाला door है हमारा इसका है handle तूड़ गया है तो आज हम इस video में इस handle को change करेंगे new handle fit करेंगे इसकी क्या process है पूरी हम वीडियो में देखेंगे तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह का handle आता है यह दूसरे साइड वाला handle है और यह handle है हमने नया मंगाया है यह online purchase किया है हमने आप देख सकते हो यह genuine part है यह हमें पढ़ा है 393 का और कुछ 25 रुपीज shipping चार्ज था handle की quality आप देख सकते हो original handle है यह handle हमने online बोड मों website से purchase किया है अगर आपके nearby कोई genuine part बेचता है तो आप वहां से खरीद सकते हो नहीं तो online खरीद लो online में shipping चार्ज लगेगा हम पूराने handle को निकालते है देख सकते हो अंदर के side आपको एक छोटा box नजर आएगा उसके अंदर screw लगा होता है तो screw driver के मदद से उस box को हम खोलेंगे और उसके अंदर का screw निकालेंगे आप देख सकते हो इस तरह से खोलना है तो जो आपको panel नजर आ रहा है वो पूरा panel ही निकलेगा उसके बाद handle change होगा तो पूरा panel निकलने के बाद handle अंदर से change होता है को screw driver के मदद से screw निकलना है टोटल दो या तीन screw है यह आप देख सकते हो नीचे के side एक screw है screw निकल यह अब अब देख सकते हो इस तरह का screw आता है फिलिप्स हेड श्क्रू तो दो श्क्रू निकलने के बाद थोड़ा ही लेगा आपका पैनल उसके बाद आपको end में एक screw मिलेगा उसे भी खोलना है अब देख सकते हो किस तरह से हम खोल रहे है end वाला screw same screw है उस screw के उपर एक cap लगे हुई मिलेगी cap को निकलना है उसके बाद screw loose करना है आप देख सकते हो इस तरह का screw है तीनो screw निकलने के बाद या फिर और कोई screw है आपके पैनल में तो वो भी निकलना है सब screw निकलने के बाद आपको पैनल को थोड़ा pressure लगा कि खिचना है पैनल के इंटिरियर साइड में अंदर के साइड में छे से लेके दस तरक लॉक होते हैं इंटर लॉक होते हैं तो उसे हमने निकालना है आप देख सकते हो इस तरह से आप स्कूराइवर की मदद से निकाल सकते हो जो पिंक और येलो दिखाई दे रहे हैं वो इंटर लॉक है कि निकल गया है दूसरे साइड को भी हम निकालेंगे स्कूराइवर की मदद से तो सब गाड़ी में सेम सिस्टम रेता है कि यह हमारी आय ट्वेंटी मैगना है 2013 का मॉड़ल है तो अपिख सकते हमारा पूरा पैनल निकल गया है और हैंडल के पीछह आपको 2 वाइर दिखाई देगी वह दोज्टम दोनों वाइर को निकलना है तो वह दो वाइर निकलने के बाद हमने पैनलल शीट पे रख दिया है आकि वीडियो बनाने में आसानी हो तो आप देख सकते हो ये हैंडल पूरा ऐसे निकलना है इंटर लॉक है इसमें भी थोड़ा सा प्रेस करके निकल जाएगा हैंडल पूरा अब देख सकते हो हमारा हैंडल कैसे निकल गया है ये पूराना वाला हैंडल है जो तूड गया है अब हम इसकी जगर नया हैंडल फीट करेंगे यह हमारा नया हैंडल है तो इसे भी इंटर लॉक की मदद से सिर्फ फिक्स करना है इसमें कोई स्क्रू नहीं लगता डोर लगाने के बाद जो स्क्रू लगेगा वो हैंडल को पकड़ के रखता है तो अभी फिलल थोड़ा हैंडल लूज नजर आएगा आपको तो अब हमारा हैंडल लग गया है और हमने पीछे की दो वायर वायर जो रहते हैं वह भी लगा लिए हैं बस आपको याद रखना है कौन सी वायर उपर है और कौन सी नीचे इसके बाद हमें पूरा पैनल फिक्स करना है पूरा पैनल फिक्स करने के बाद स्कूरू लगाने से पहले हमें टेस्ट करना है डोर लॉक होता है अनलॉक होता है या नहीं और उसके बाद स्कूरू लगा लेने हैं तो इस वीडियो में इतना ही मैं आशा करता हूँ आपको डोर हैंडल चेंज करने का प्रोसेस समझ में आ गया होगा तो इसी तरह के नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा